Hello students, welcome again to learn with Dhritiman. आज हम करने वाले हैं भारतीय रिजर्व बैंक RBI. तो इससे संबंधित जो भी प्रश्न आ सकते हैं सभी इंक्लूड किए हैं, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं होगा। सभी क्वेश्चन पर आपको ध्यान देना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? तो देखिए, जो RBI है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, यही भारत का केंद्रीय बैंक है। नेक्स्ट क्वेश्चन टू, बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? तो देखिए, बैंकों का बैंक जो है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को कहा जाता है। यानी हमारी जो भारत की अर्थव्यवस्था है इसको नियंत्रित करने का कार्य जो है वो RBI करता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसीलिए इसे बैंकों का बैंक कहा जाता है, क्योंकि सभी बैंकों पर नियंत्रण किसका है? RBI का। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड, भारत की अर्थव्यवस्था को नियंत्रित कौन सा बैंक करता है? तो मैंने अभी बताया कि हमारी जो अर्थव्यवस्था है भारत की, उसे कंट्रोल करता है कौन सा bank? RBI, reserve bank of India. Next देखिए क्वेश्चन फोर, किसने कहा कि भारत में एक केंद्रीय बैंक होना चाहिए? तो ये कथन जो है वो किनके हैं कि भारत में एक केंद्रीय बैंक होना चाहिए। अब देखिए, यंग कमीशन या royal commission on Indian currency and finance 1926, इसने कहा था कि भारत में एक सेंट्रल बैंक जो है वो होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस अधिनियम के अंतर्गत की गई? तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की गई 1 अप्रैल 1935 को, लेकिन यह की गई 1934 के एक्ट के अंतर्गत। ठीक है, रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के तहत भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को की गई। Next question six, reserve bank of India RBI की स्थापना कब की गई? तो हमने देखा कि 1934 के एक्ट के अंतर्गत की गई और वो डेट क्या, 1 अप्रैल 1935। ठीक है, इस डेट को याद रखना है। और उस समय जो नियंत्रण था वो निजी स्वामित्व का था। Next question seven, reserve bank of India का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो इसका आंसर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण किया गया 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। तो जब राष्ट्रीयकरण किया गया तो जो नियंत्रण निजी स्वामित्व का था तो वह अब आ गया था भारत सरकार के नियंत्रण में। ठीक है, तो रिजर्व बैंक इंडिया का जो राष्ट्रीयकरण है वो 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया और जो नियंत्रण है वो भारत सरकार के अधीन आ गया, जो कि पहले किसका था? निजी स्वामित्व का था। Next question eight, reserve bank of India का प्रारंभिक मुख्यालय कहाँ था? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का 1 अप्रैल 1935 के समय जो केंद्रीय मुख्यालय था वो कहाँ था? तो इसका आंसर है कोलकाता। कहाँ पर था सबसे पहले? कोलकाता में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, उन्नीस सौ सैंतीस में Reserve Bank of India का मुख्यालय कोलकाता से कहाँ स्थानांतरित किया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चल रहे हैं आपके, बिल्कुल अच्छे से याद रखना है आपको कि RBI का प्रारंभिक मुख्यालय कोलकाता था, उसके बाद कोलकाता से स्थानांतरित किया गया उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में मुंबई में, ठीक है, दो साल बाद। Next question ten, Reserve Bank of India के चार जोनल कार्यालय कौन-कौन से हैं? Reserve Bank of India के चार जोनल कार्यालय कौन-कौन से हैं? तो देखिए इसका आंसर है न्यू दिल्ली यानी उत्तर भारत में नई दिल्ली में, दक्षिण भारत में चेन्नई में, पूर्वी भारत में कोलकाता में और पश्चिमी भारत में मुंबई में। Next question eleven, Reserve Bank of India के प्रथम गवर्नर कौन थे? तो Reserve Bank of India के पहले गवर्नर, वर्तमान गवर्नर, ये बिल्कुल आपको अच्छे से याद रहने चाहिए। अभी यहाँ क्वेश्चन है Reserve Bank of India के प्रथम गवर्नर कौन थे? तो याद रखना है ऑसबॉर्न स्मिथ। ऑसबॉर्न स्मिथ जो थे वो RBI के पहले गवर्नर थे। Next question twelve, Reserve Bank of India के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? अभी हमने इससे पहले देखा था कि RBI के प्रथम गवर्नर कौन थे, ठीक है, तो वहाँ पर हमने भारतीय शब्द यूज नहीं किया था। प्रथम गवर्नर ऑसबॉर्न स्मिथ थे और पहले भारतीय गवर्नर जो इंडिया के थे सी डी देशमुख, ठीक है, नाम से ही लग रहा है कि ऑसबॉर्न स्मिथ ये तो इंडिया के नहीं होंगे, तो वो थे भारतीय, वो थे RBI के प्रथम गवर्नर, ठीक है, और सी डी देशमुख जो कि भारतीय नाम भी लग रहा है, तो ये हैं प्रथम भारतीय गवर्नर। तो इस तरीके से आपको ये याद भी रह जाएगा। नेक्स्ट थर्टीन है, Reserve Bank of India के वर्तमान गवर्नर कौन है? तो अब ये याद रखना है कि ये पच्चीसवें हैं Reserve Bank of India के गवर्नर शक्तिकांत दास। कौन है? शक्तिकांत दास। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन, तो ठीक है, एक बार मैं आपको दोबारा से रिवाइज करा देती हूँ। RBI के जो सबसे पहले गवर्नर थे वो ऑसबॉर्न स्मिथ थे। RBI के प्रथम भारतीय गवर्नर सी डी देशमुख और RBI के वर्तमान गवर्नर हैं Shaktikanta Das. Reserve Bank of India की देखभाल कौन करता है? अब Reserve Bank of India जो कि बैंकों का बैंक है, अब इसकी देखभाल भी कोई करता होगा, तो इसकी देखभाल करने का कार्य है केंद्रीय निदेशक बोर्ड को, ठीक है, केंद्रीय निदेशक बोर्ड को, जिसके अंतर्गत बहुत सारे व्यक्ति जो हैं वो यहाँ शामिल होते हैं और वही Reserve Bank of India की देखभाल करते हैं। अभी हम जानेंगे कि वो कौन-कौन है।
नेक्स्ट है, केंद्रीय निदेशक बोर्ड में कितने सदस्य होते हैं जो कि Reserve Bank of India की देखभाल करते हैं? तो इसमें कुल 21 सदस्य होते हैं। याद रखना है, कुल 21 सदस्य होते हैं केंद्रीय निदेशक बोर्ड में जो RBI की देखभाल करते हैं। अब इन 21 सदस्यों में कौन-कौन होते हैं? एक तो हमारे गवर्नर होते हैं जो कि वर्तमान में शक्तिकांत दास हैं, 25वें गवर्नर। चार डिप्टी गवर्नर होते हैं। उसके बाद देखिए चार क्षेत्रीय कार्यालय निदेशक होते हैं, दो वित्त मंत्रालय के आर्थिक व वित्तीय सचिव होते हैं और दस भारत सरकार के विभिन्न क्षेत्रों से संबंधित निदेशक होते हैं। ठीक है, कुल कितने होते हैं? 21 सदस्य। एक गवर्नर होते हैं, उसके बाद 20 कौन होते हैं? चार डिप्टी गवर्नर, चार क्षेत्रीय कार्यालय निदेशक, दो वित्त मंत्रालय के जो सचिव होते हैं और 10 भारत सरकार के विभिन्न क्षेत्रों से संबंधित निदेशक। Next question 16, Reserve Bank of India के केंद्रीय निदेशक बोर्ड की कितनी बैठक होती है? Reserve Bank of India के जो केंद्रीय निदेशक बोर्ड जिसमें 21 सदस्य हैं, तो उसकी बैठक जो है वो कितनी होती है? तो देखिए छह बैठक होती हैं प्रतिवर्ष, यानी एक साल में छह बैठक होती हैं, यानी प्रत्येक तिहाई में, प्रत्येक तिमाही में एक बैठक जो है वो अनिवार्य है। ठीक है, तो आप लगा लेंगे कि एक साल में यदि छह बैठक हैं तो प्रत्येक तिमाही में एक बैठक जो है वो होना अनिवार्य है। Next question 17, Reserve Bank of India के गवर्नर की नियुक्ति कौन करता है? Reserve Bank of India के गवर्नर जो अभी शक्तिकांत दास हैं, उनकी नियुक्ति किसने की होगी? तो ये हमें जानकारी जो है वो होनी चाहिए। तो इनके जो गवर्नर होते हैं RBI के, इनकी नियुक्ति करते हैं भारत सरकार, जिसमें कौन आएँगे? प्रधानमंत्री कार्यालय, वित्त मंत्रालय और पूर्व गवर्नर की राय पर। ठीक है, तो रिजर्व बैंक के गवर्नर की नियुक्ति कौन-कौन करेंगे? प्रधानमंत्री कार्यालय के सदस्य, वित्त मंत्रालय और पूर्व गवर्नर की राय पर। नेक्स्ट 18 क्वेश्चन है, Reserve Bank of India के गवर्नर का कार्यकाल कितना होता है? Reserve Bank of India के गवर्नर जो है उनका कार्यकाल कितना होता है? आंसर देखिए, अधिकतम पांच वर्ष। कितना होता है? अधिकतम पांच वर्ष होता है। नेक्स्ट है question 19, Reserve Bank of India के लोगों में कौन से पशु का चित्र होता है? तो अब देखिए, आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया होगा, तो अब आप ध्यान देना कि Reserve Bank of India के लोगों पर बंगाली जो टाइगर है उस पशु का चित्र है। Next question 20, Reserve Bank of India के लोगों में कौन से पेड़ का चित्र है? ठीक है, एक बंगाली टाइगर है और जो पेड़ है वह है ताड़ का पेड़। दो चीज आपको याद रखनी है, Reserve Bank of India के लोगों पर ताड़ का और बंगाली टाइगर का चित्र है।
नेक्स्ट देखिए, Reserve Bank of India का वित्तीय वर्ष क्या है? यानी कि वित्तीय वर्ष जो है, जैसे हम देखते हैं बजट का प्रारंभ जो है वो एक फिक्स डेट होती है, वहाँ से लेकर और अंतिम जो बजट जो है जहाँ तक बनाया गया है वहाँ तक होती है, ठीक है। तो Reserve Bank of India का वित्तीय वर्ष क्या है? तो यह होता है, देखिए अभी वर्तमान में 1 अप्रैल से 31 मार्च तक। कितना है? वर्तमान में 1 अप्रैल से वित्तीय वर्ष प्रारंभ होता है और 31 मार्च तक चलता है। लेकिन जब प्रारंभ में 1935 ईस्वी में यह था 1 जुलाई से 30 जून तक। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि प्रारंभ में जो Reserve Bank का वित्तीय वर्ष क्या था, तो याद रखना है 1 जुलाई से 30 जून, और वर्तमान में क्या है 1 अप्रैल से 31 मार्च। नेक्स्ट है क्वेश्चन 22, बैंकों का राष्ट्रीयकरण सर्वप्रथम कब व कितने बैंकों का किया गया व उस समय गवर्नर कौन थे? तो देखिए यहाँ पर तीन क्वेश्चन जो हैं वो आपके रहते हैं। बैंकों का राष्ट्रीयकरण जो है वो हुआ 1969 ईस्वी में। कब हुआ? 1969 ईस्वी में, और 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। उस समय गवर्नर कौन थे? एल के झा। ठीक है, याद रखना है कि 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण 1969 ईस्वी में किया गया, उस समय गवर्नर थे L K Jha. Next question 23, Reserve Bank of India के राष्ट्रीयकरण यानी 14 बैंकों का जो राष्ट्रीयकरण हुआ उस समय इसकी पूंजी कितनी थी? उस समय RBI की पूंजी कितनी थी? यह पूंजी थी 50 करोड़ से भी अधिक। नेक्स्ट 24 है क्वेश्चन, 1980 में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया? तो हमने अभी देखा था कि 1969 में 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया और उस समय एल के झा गवर्नर थे। 1980 में 6 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया और उस समय एल जी पटेल गवर्नर थे। नेक्स्ट 25 है, एक रुपए के नोट को कौन जारी करता है? एक रुपए के नोट को कौन जारी करता है? तो देखिए इसका आंसर है भारत सरकार। ठीक है, तो यहाँ आप RBI मत लगाइएगा, एक रुपए के नोट को कौन जारी करेगा? भारत सरकार। नेक्स्ट है 26, एक रुपए के नोट पर हस्ताक्षर कौन करते हैं? अब जारी जब भारत सरकार करते हैं तो इस पर हस्ताक्षर जो है वो वित्त सचिव करेंगे। ठीक है, यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है, गवर्नर के साइन नहीं होते हैं एक रुपए के नोट पर, क्योंकि जारी जो है वो करते हैं भारत सरकार, तो हस्ताक्षर जो है वो वित्त सचिव करते हैं। नेक्स्ट है, सभी नोटों को यानी एक रुपए के नोट को छोड़कर कौन जारी करता है? सभी नोटों को कौन जारी करता है?
तो RBI सभी नोटों को जारी करते हैं, ठीक है, एक रुपए के नोट को छोड़कर, क्योंकि इन्हें तो भारत सरकार जारी करते हैं। नेक्स्ट 28, सभी नोटों पर एक रुपए के नोट के अतिरिक्त हस्ताक्षर कौन करते हैं? तो अब हमें ये समझ में आ ही गया है कि जारी जो है वो सभी नोट RBI करते हैं, तो इनके जो गवर्नर हैं उन्हीं के हस्ताक्षर जो है वो यहाँ पर किए जाएँगे। और एक रुपए के नोट पर कौन हस्ताक्षर करते हैं? भारत सरकार। नेक्स्ट देखिए 29 है, भारत में Reserve Bank of India के कुल कितने क्षेत्रीय कार्यालय हैं? भारत में Reserve Bank of India के कुल कितने क्षेत्रीय कार्यालय हैं? तो 29 कार्यालय हैं। कितने हैं? 29 कार्यालय हैं। और ये कौन से कार्यालय हैं? ये क्षेत्रीय कार्यालय हैं, यानी एक क्षेत्र में ये कार्यालय जो है स्थापित किए गए हैं Reserve Bank of India के। तो आज का ये आपका अंतिम प्रश्न था Reserve Bank of India से संबंधित सभी प्रश्न। अभी हमें नेक्स्ट वीडियो में करना है Reserve Bank of India के कार्य। यदि मैं इसी में शामिल कर लेती तो वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाता और आपको लर्न करने में भी परेशानी आती। Next video Reserve Bank of India के कार्य का होगा और इसके बाद इस वीडियो के बाद आपके दो वीडियो और आएँगे और आपका ये जो यूनिट है ये भी आपकी कंप्लीट हो जाएगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.